नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों कल बाजार कहाँ खुलेगी एक एक चीज़ हम डिस्कस करेंगे, NIFTY के इंपॉर्टेंट लेवल्स भी बताएंगे। सबसे पहले इंट्राडे परफॉर्मेंस बताएंगे आपको शुक्रवार की, NIFTY के इंपॉर्टेंट लेवल्स बताएं। उससे पहले आपको एक बात बता दें कि सिंगापुर वाली जो बाज़ार है वो दो दिन लगातार ट्रेड की है, तो दोनों ही दिन का आपको चार्ट भी दिखाएंगे। जो आपको SGX NIFTY अभी बीस पच्चीस पॉइंट नेगेटिव दिख रहा है वो सुबह आपको अस्सी पॉइंट नीचे दिखेगा जब NIFTY अपनी खुलती हुई नज़र आएगी, अगर उस लेवल पे खुलती है, क्योंकि SGX NIFTY जो ट्रेड कर रही है वो सत्रह छः सौ अस्सी के आसपास ट्रेड कर रही है, यहाँ से लगभग लगभग अस्सी पॉइंट नीचे ट्रेड कर रही है। क्या है पूरा मामला, चार्ट भी देखेंगे, इंपॉर्टेंट लेवल्स भी बताएंगे, बने रहिएगा हमारे साथ। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। हाँ, अब बात कर लेते हैं इंट्राडे परफॉर्मेंस की। एच सी एल टेक हमारा बहुत ही प्यारा ट्रेड था और सेटअप ने सेल साइड का ट्रेड दिया, और यहाँ पर हमारे सेटअप की ही नहीं, लगभग लगभग हर टेक्निकल इंडिकेटर आपको यहाँ पर सेल साइड का ही ट्रेड देता, और बहुत ही जल्दी हमारे सेटअप ने काफ़ी अर्ली डिकोड किया, ग्यारह सौ पैंतीस रुपये से पहले ही डिकोड किया, और ये स्टॉक देखिए कहाँ तक गिरा है, काफ़ी भयंकर इसमें पूरी की पूरी गिरावट जो आई ये हमने कैप्चर किया अपने सेटअप के माध्यम से। तो इसीलिए कहता हूँ जब आप सेटअप पे ट्रेड करते हो ना, आपको कमाल कमाल के ट्रेड्स मिलते हैं। जब आपको लॉसेस होंगे कम होंगे, जब आपको प्रॉफिट होगा वो बड़ा होगा। सेटअप की यही खूबी है दोस्त, यही खूबी है। एच सी एल टेक सारे target hit, B P C L यहाँ पर भी सेल साइड का ट्रेड मिला, एग्जैक्टली यहाँ पर टारगेट आया नहीं, ठीक है, चार सौ पाँच रुपये पे ही टारगेट सेट करना था, चार सौ चार रुपये पचास पैसे तक भी लोगों ने सेट किया होगा, कोई बात नहीं। जो एग्जिट हुआ वो यहीं पर हुआ है, लगभग लगभग one point one plus percent, मतलब वन पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा ही प्रॉफिट हुआ है। एग्जैक्टली वन पॉइंट टू नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पर जो ट्रेड मिला था वो चार सौ दस के आसपास ही मिला था, ठीक है, सेल साइड का। तो यहाँ पर भी बहुत बढ़िया ट्रेड था। रिलायंस यहाँ पर सेटअप ने हमको काफ़ी कमाल का ट्रेड दिया, और देखिए सेटअप हमेशा आपको परफेक्ट ट्रेड नहीं दिलाएगा, लेकिन जब भी दिलाएगा आपको बड़ा प्रॉफिट होगा, यही मैं आपसे कह रहा हूँ। ट्रेड आपको देखिए कितना बढ़िया मिला, आपको बढ़िया टारगेट भी इसने ला करके दिखाया। तो तीन टारगेट आ जाने के बाद कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई हो जाता है, है ना, मज़ेदार। आईटीसी यहाँ पर भी ट्रेड बढ़िया था, बस हमारे फेवर में जो है, फेवर में अच्छे से नहीं जा पाया, ठीक। अब यहाँ पर हुआ एग्जैक्टली क्या वो आप समझिए। हमको ट्रेड मिल गया सेल साइड का, बढ़िया, यहीं पर सेल साइड का ट्रेड मिला, लगभग टारगेट वन आया, स्टेबल रहा वहाँ पर, फिर से ऊपर चला गया, फिर से वहीं पर आया, बहुत ही छोटा प्रॉफिट जीरो पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास हुआ है, समझ लीजिए ब्रोकरेज ही ये काटेगा, कुछ खास नहीं, प्रॉफिट यहाँ पर हुआ लेकिन उतना बड़ा नहीं हो पाया, ठीक है। हाँ, इकलौता स्टॉप लॉस था हमारा सन फार्मा में, और यहाँ पर स्टॉप लॉस आपको दिखाता हूँ। ट्रेड मिला हमको सेल साइड का, उसके बाद स्टॉक नीचे भी गया, हमारे फेवर में भी गया, ठीक ठाक चला भी, उसके बाद रिवर्स कर गया, इसी कैंडल पे हमको स्टॉप लॉस खाना पड़ा। उसके बाद स्टॉक लगभग लगभग कॉस्ट के आसपास ही आ गया था क्लोजिंग के दौरान, लेकिन कोई बात नहीं, स्टॉप लॉस इसने हमको दे दिया। तो इकलौता स्टॉप लॉस तीन टारगेट, इकलौता स्टॉप लॉस तीन टारगेट, तीन टारगेट का मतलब कितना होता है पता है, three point six percent. Stop loss हटाओ तीन परसेंट, ब्रोकरेज हटा दो इसमें से ढाई परसेंट, ठीक। कहता हूँ ना, जब आपको मिलेगा तो ये बड़ा प्रॉफिट मिलेगा ढाई परसेंट तक का। ट्रेड करते रहिए सेटअप पे, आपको काफ़ी कमाल के रिजल्ट्स मिलेंगे। जिनको ज्वाइन करना है वो वेबसाइट के माध्यम से नीचे लिंक है, ज्वाइन कर सकते हैं। कोई सवाल सुझाव हो तो व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं। अभी कल के विस्फोटक स्टॉक्स जान लीजिए जहां पर आपको ट्रेड करना है सेटअप पर। अगर आप खुद का सेटअप बनाना चाहते हो, हेल्प आपको मिलेगी फिबोनाची वाली वीडियो से, वॉल्यूम एक्शन ट्रेडिंग वाली वीडियो से, पिवट पॉइंट वाली वीडियो से ज़रूर देखिएगा। नीचे आपको लिंक भी मिल जाएगा। आई बटन पे भी मैं कभी-कभी वीडियोस को डालता हूँ, उसको जाकर ज़रूर देखा कीजिए। कल के लिए विस्फोटक स्टॉक रहेगा वोल्टास, ठीक है, यहाँ पर आपको काफ़ी बढ़िया ट्रेड मिल सकता है। और अगर बाजार गिर के खुलती है ना 1200 तक ये स्टॉक मिल जाए तो काफ़ी बढ़िया ट्रेड आप यहाँ पर पकड़ पाओगे पॉजिटिव साइड का। जेके लक्ष्मी सीमेंट में आपको बढ़िया ट्रेड मिल सकता है, इधर साइड मिल सकता है, वोल्टास में भी, यहाँ पर भी। उसके बाद आपके लिए अगला स्टॉक रहेगा डाबर, और यहाँ पर पॉजिटिव साइड का बढ़िया ट्रेड मिल सकता है। सेटअप काफ़ी कमाल का है, वॉल्यूम बढ़ने की देरी है, धूम धड़ाका होगा। अशोक लेलैंड गिर चुका है, स्टेबल होगा क्या? अगर होगा तो हम ट्रेड पकड़ेंगे एक सौ, एक सौ चालीस के ऊपर पॉजिटिव, या फिर गैप डाउन करके हमको पॉजिटिव साइड का ट्रेड दे, ठीक है। आखिरी स्टॉक रहेगा फेडरल बैंक, यहाँ पर और बड़ी गिरावट आ सकती है, नब्बे रुपये तक ये स्टॉक फिसल सकता है। नज़र आपकी होनी चाहिए, अगर ट्रेड मिलेगा हम लेंगे। पॉजिटिव साइड का ट्रेड पंचानवे के ऊपर या फिर गैप डाउन करके मिल रहा हो, ठीक है। अभी देख लेते हैं SGX NIFTY का चार्ट, क्योंकि वहाँ से हमारे लिए काफ़ी अलग लेवल के संकेत हैं, वो जानना ज़रूरी है। आप देखिए ये हमारी बाज़ार की क्लोजिंग है, ठीक है। इसके बाद ये दो दिन सिंगापुर वाली बाज़ार ट्रेड की है, इसी के तर्ज पे हम हमको ट्रेड करना होता है। अब अगर सिंगापुर वाली बाज़ार को हम सही माने तो अपनी बाज़ार को लगभग लगभग 80 पॉइंट नीचे खुलना चाहिए, लेकिन ये डिपेंड किस चीज़ पे करेगा, डाउ डाउ जोन्स का फ्यूचर कहाँ पर ट्रेड करता है। अगर फ्यूचर उनका 250 पॉइंट के आसपास पॉजिटिव रह गया तो हम मात्र 20-25 पॉइंट नीचे ही खुलेंगे, जो कि हमारे लिए बेस्ट केस सिनारियो है। लेकिन अगर डाउ स्टेबल है या फिर थोड़ा बहुत नेगेटिव है तो हमको 70-80 पॉइंट नीचे खुलना पड़ सकता है, जिसके लिए आपको तैयारी बनाकर रखनी चाहिए। अभी NIFTY के इंपॉर्टेंट लेवल्स मैं आपको बताऊं, उससे पहले एक और बात बताऊंगा कि एफआईआई जो है वो सपोर्टिव नहीं है। डीआईआई ने काफ़ी कोशिश की है लेकिन उतने ज़्यादा सपोर्टिव वो भी नहीं हो पाए हैं। तो आपको ऊपर के लेवल पे हमेशा अलर्ट रहना है। बाजार ने इंपॉर्टेंट लेवल्स को तोड़ा है, टेक्निकली मैंने आपको बताया भी था बाजार कमज़ोर हो गई है, तो थोड़ा सावधानी बरतिएगा। नीचे के लेवल पे सपोर्ट बड़े बड़े अवेलेबल हैं। Let's hope for the best कि बाजार वहाँ पर सपोर्ट लेती हुई दिखाई दे। अगर लेगी तो हम रिवर्सल पकड़ने की कोशिश करेंगे। बाकी स्टॉक्स में रिवर्सल पहले आएगा, याद यही रखिएगा आप। अच्छे स्टॉक्स की लिस्ट स्विंग ट्रेडिंग वाली वीडियो आपके लिए अवेलेबल है चैनल पर, वो भी जाकर देख लीजिएगा। अभी NIFTY के इंपॉर्टेंट लेवल्स आप नोट कर लीजिए। ऊपर जाती हुई बाजार के लिए सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा सत्रह साढ़े सात सौ का, ठीक है। अगर बाजार इसके नीचे खुलती है, इसके ऊपर रहना बहुत ज़रूरी है बाजार को, ठीक है। इसके नीचे अगर खुलती है, इसके ऊपर तुरंत आए बाजार, ठीक। अगर नहीं आ पाती है तो आप अन्य लेवल्स को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सत्रह सात सौ पचास, फिर सत्रह आठ सौ बारह, ये लेवल दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल है, और सत्रह आठ सौ अड़सठ ये लेवल बड़ा इंपॉर्टेंट है। साढ़े सात सौ, आठ सौ बारह और आठ सौ अड़सठ ऊपर जाती हुई बाजार में, गिरती हुई बाजार का सबसे बड़ा लेवल है सत्रह हज़ार सात सौ सात, ठीक है। सत्रह सात वन सेवन ज़ीरो, सत्रह सात सौ सात, one double seven zero seven, ठीक है। ये सात सौ साठ कोई ना मान ले, ठीक। अभी इसके नीचे देखिए, हाँ सत्रह हज़ार छः सौ छाछठ ये रहेगा दूसरा दूसरा बड़ा लेवल, और बाज़ार यहीं पर हो सकता है हाँ सपोर्ट लेती हुई दिखाई दे, ठीक। सत्रह छः सौ छाछठ बड़ा लेवल है, उसके बाद सत्रह छः सौ नौ, सिक्सटीन सिक्स ज़ीरो नाइन, इसी के आसपास आपको लेवल्स ढूंढने हैं। एग्जैक्टली आपको लेवल्स बता दिए गए, इन्हीं के आसपास बाजार सपोर्ट लेती हुई दिखाई देगी। ऊपर जाती है तो इन पे ध्यान रखिएगा, नीचे जाती है इन पे ध्यान रखिएगा। बाकी जो बाजार की क्लोजिंग होती है उस पर तो आपको फोकस करना ही है। कमेंट वगैरह नहीं ले रहे हैं क्योंकि वीडियो लेट हो गई। कोई सवाल सुझाव तो नीचे पूछिएगा। सेटअप से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप पे कनेक्ट कीजिएगा। किसी को कोई और दिक्कत आ रही है तो वो भी आप व्हाट्सएप पे बता सकते हो। अभी इतना ही, जल्दी मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका आभार। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। संकेत अच्छे नहीं है हमारे लिए कल के लिए, लेकिन ऐसा नहीं है कि सब कुछ बुरा हो गया है। स्टॉक स्पेसिफिक बड़ा मोमेंटम पॉजिटिव साइड भी आ रहा है। रिवर्सल पकड़ना है तो नज़र बनाकर अच्छे स्टॉक्स पे रखिएगा ज़रूर। वीडियोज़ आपके साथ शेयर की गई, शेयर्ड हैं, ज़रूर देखिएगा। अभी इतना ही, नमस्कार।